जै बाबा श्रीमनी महिश्ची की जैसा कि आप सभी जानते हैं कि श्रीमनी महिश्ची की पवित्री यात्रा हर साल जन्मास्टमी के शुब अफसर से प्रारंब होकर रादास्टमी तक चलती है चुकि जन्मास्टमी इस पर 7 सितंबर की है तो बक्त इस पर श्रीमणी महिश्ची की यात्रा 7 सितंबर से शुरू होगी और 23 सितंबर को रादस्टमी के दिन संपन्न होगी यात्रा पर जाने के लिए सबी बक्तों को medical और registration करवाना अन्यवाज्य है तो आये जानते हैं कि यात्रा पर जाने के लिए क्या क्या guidelines हैं और step by step online registration आप कैसे कर सकते हैं यात्रा के registration के लिए आप अपने web browser में hp.nice.in को open करें यात्रा के लिए registration के website का link हम अपनी वीडियो के description box में भी share कर रही है आप उस link पर जाकर भी अपना registration करवा सकते हैं website के home page पर आप देख सकते हैं यहाँ पर click year for यात्रा registration का link दिया गया है registration के लिए आप इस link पर click कर दीजिए देखिए एक नया webpage open हो गया है यहाँ पर कुछ आवश्यक सूचनाय दी गई है जैसे कि यात्रा आधिकारिक तोर पर 7 सितंबर 2023 से 23 सितंबर 2023 तक होगी base camp हर्जर में medical check-up में अस्वस्त पाए जाने पर यात्रा की अनुमती नहीं दी जाएगी प्रत्यक यात्री को यात्रा पर जाने के लिए registration करवाना अनिवार्य है बिना registration के यात्रा करने पर किसी भी base camp से यात्री को वापिस बीजा जा सकता है अगर आपने already registration कर दिया है और आपकी यात्रा परची में सो गई है तो आप अपनी यात्रा परची को वापिस डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर here to download और repayment of already registered application पर क्लिक कर यहाँ पर date of birth, mobile number और ID number डाल कर अपनी यात्रा परची को वापिस डाउनलोड कर सकते हैं यात्रा के दोरान registration की print out copy लेकर आना जरूरी है यात्रा पर आने से पहले अपना medical certificate जरूर बन वालें एक mobile number से अधिक तम पाच यात्री एक application जमा कर सकते हैं अगर आपको यात्रा के registration और payment करने में किसी प्रकार की परिशानी आती है तो क्रिपयाप money-mahish yatra at the rate netgen.in पर email कर जानकारी प्राप्त करें देखिए यहाँ पर यात्रा का form दिया गया है आप देख सकते हैं कि form में कुछ details के आगे estric symbol लगा है और कुछ details के आगे estric symbol नहीं लगा है प्रिपया form परते समय आप ये याद रखें कि जिन details के आगे estric symbol लगा है उनमे details fill करना जरूरी है उन column को आप खाली नहीं छोड़ सकते हैं और जिनके आगे estric symbol नहीं लगा है उन्हें आप चाहें तो अभी खाली छोड़ सकते हैं तो चलिए form बढ़ना शिरू करते हैं नेम वाले column में आप अपना नाम लिख देंगे father slash husband name में आप अपने पिता अथ्वपती का नाम लिखेंगी date of birth वाले column में आपको अपनी जन्मितिती लिखनी है जो कि आपकी photo ID proof पर दे हुई है mobile number में आपको अपना mobile number लिखना है date of birth एंड mobile number सही दें क्योंकि registration slip डाउनलोड करने के लिए आपको इन दोनों की आवश्यक्ता पड़ेगी gender में से आप अपना gender select कर लें nationality वाले column में से अपनी राश्च्रियता select करें state में अपनी state select करें district में से अपना जिला address वाले column में अपना पता लिखें reporting date at base camp में वो date select करनी है जिस state को आप base camp हडसर से अपनी यात्र शिरू करेंगी name of emergency contact में उस person का नाम लिखना है जिसी किसी भी आपातकाली निस्तिती में बात की जा सके contact number in case of emergency वाले column में आपको उस व्यक्ती का mobile number लिखना है blood group में आपको अपना blood group select करना है email में आपको अपनी email ID लिखनी है ID type में से वो ID select कर लीजिए जो आप यात्रा पर अपने साथ ले जाएंगी मैंने आधार कार्ड select कर लिया है ID number में आप अपनी ID का number लिखतेंगे मैं यहाँ पर अधार number लिख रही हूँ photo ID में आपने जो उपर ID select की है जैसे मैंने आधार कार्ड select किया है तो मुझे अपना आधार कार्ड upload करना है कृपया ID upload करते समय आप ध्यान रखें कि ID का size 2MB या उससे कम ही होना चाहिए और ID का जो format है वो JPG, JPEG, PNG यत्वा PDF format में होनी चाहिए Medical certificate upload वाले कॉलम में आपको अपना medical certificate upload करना है Medical form डाउनलोड करने के लिए कृपया आप download sample पर क्लिक करें देखिए ये श्री मनी में ये यात्रा 2023 का medical form है आप इस form को fill करके किसी भी private या सरकारी hospital से अपना medical करवा लीजिए Medical form कैसे बढ़ना है उसके लिए हम इस वीडियो के description box में श्री अमर्नाजी आत्रा के medical form की video reference के लिए share कर रही है आप उस वीडियो की मदद से अपना form बढ़ सकते हैं अब वापस आते हैं registration window पे JPG, JPEG, PNG अथो PDF इनमें से किसी एक format में upload कर दीजिए अगर अभी medical certificate नहीं बनवाया है तो अभी इस column को आप खाली छोड़ दीजिए Medical certificate बनवा के रख लें यात्रा की दोरान, registration, परची के साथ अपना ID proof और medical certificate भी साथ ले कर जाएं Do you wish to donate for यात्रा? यदि आप यात्रा के लिए कुछ डोनेट करना चाहते हैं तो आप Yes या No में से वो option select कर लीजिए Additional person, accompanying में आप अपने साथ अधिक्तम चार यात्रियों को और add कर सकते हैं जो के आपके साथ यात्रा पर जा रही हैं एक, दो, तीन या अधिक्तम चार जितने भी यात्री आप select करेंगे उन सभी का नाम, एज और जेंडर आपको यहाँ पर लिखना है अगर आप अकेले ही जा रही हैं तो आप यहाँ पर None, Going Allen को select कर लीजिए Enter CAPTCHA में आप यहाँ दिया हुआ CAPTCHA एंटर कर दीजिए I hereby confirm that all the information provided above is correct to the best of my knowledge वाले इस बॉक्स पर टिक कर दीजिए Registration के लिए आपको मात्र 20 रुपए ही पे करने हैं उसके बाद आप यहाँ Registr पर क्लिक कर दीजिए Registr पर क्लिक करते ही Next वेब पेज ओपन हो चुका है जहाँ पर लिखा है Verify OTP for Share Money महिश्ची याचा 2023 यहाँ पर आपको वो OTP एंटर करना है जो आपके मुबाइल नंबर पर आया है OTP एंटर करने के बाद आप Verify OTP पर क्लिक करें Verify OTP पर क्लिक करने के बाद Payment Gateway विंडो ओपन हो जाएगी यहाँ पर Pay With में से आप वो Option सेलेक्ट करेंगे जिसके थूँ आपको अपनी पेमेंट करनी है उसके बाद Card Details या Net Banking Details एंटर करने के बाद आप Proceed पर क्लिक करेंगे आपके Mobile Number पर Bank से एक OTP आएगा उसे एंटर करने के बाद आप Make Payment पर क्लिक कर देंगे Make Payment पर क्लिक करने के बाद देखिए इस प्रकार से आपका यात्रा का पर्मिट ओपन हो जाएगा आप यहाँ से अपने पर्मिट को डाउनलोड कर लीजिए तो बक्तो इस प्रकार से Step by Step प्रोसीजर को फॉलो कर आप श्रीमनी महिर्शी यात्रा के लिए अपना रेजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं यात्रा से जुड़ी किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए क्रिपया आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं बोले बाबा जी के आशिरवात से हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम जल्द से जल्द और सही जानकारी आप सभी बक्तों तक पहुँचा सकें जै बाबा श्रीमनी महिश जी की